नमस्कार, LEARNING MANTRA की ऑनलाइन पाठशाला में आपका एक बार फिर स्वागत है। पाँच महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मैं विवेक मिश्र। आज का हमारा पहला सवाल है, राजनीतिक बहुलवाद का अभिप्राय क्या है? आपके विकल्प हैं ए, सरकार का समुदायों पर नियंत्रण, विकल्प बी, संसद का समुदायों पर नियंत्रण, विकल्प सी, समुदायों की स्वायत्तता और विकल्प डी, लोगों का सरकार पर नियंत्रण। सही जवाब है विकल्प संख्या सी, यानी समुदायों की स्वायत्तता। आपको बता दें, राजनीतिक बहुलवाद का अभिप्राय समुदायों की स्वायत्तता है। राजनीतिक बहुलवाद ने राज्य के एक तत्वीय स्वरूप और उसकी अखंड प्रभुसत्ता करके उसे समाज की अन्य संस्थाओं के समक्ष रखा है। अगला सवाल है, राजनीति शास्त्र का परंपरागत दृष्टिकोण मुख्यतः केंद्रित था। आपके विकल्प हैं ए, राज्य और सरकार के अध्ययन पर, विकल्प बी, राजनीतिक प्रतिभास के अध्ययन पर, विकल्प सी, राजनीतिक प्रक्रियाओं और सांस्कृतिक अध्ययन पर और विकल्प डी है राजनीतिक व्यवस्था के अध्ययन पर। सही जवाब है विकल्प संख्या ए, यानी राज्य और सरकार के अध्ययन पर। आपको बता दें, गिलक्राइस्ट का कहना है कि राजनीति शास्त्र का परंपरावादी दृष्टिकोण में राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन किया जाता है, जबकि लीकॉक का मानना है कि राजनीति शास्त्र केवल सरकार का अध्ययन करता है। राजनीति शास्त्र की परिभाषा ऐसे विज्ञान के रूप में दी जाती है जो मनुष्य के उन क्रियाकलापों का अध्ययन करता है जिनका संबंध उसके राज्य नामक संगठन से होता है और जिनके अंतर्गत सरकार का भी विस्तृत अध्ययन शामिल होता है। संक्षेप में कहा जा सकता है कि राजनीति शास्त्र में राज्य और सरकार दोनों का अध्ययन किया जाता है। अगला सवाल है, कल्याणकारी राज्य के उत्थान के साथ निम्नलिखित में से किस एक तथ्य पर अधिक बल दिया जाने लगा? आपके विकल्प हैं ए, निजी संपत्ति के संपूर्ण अधिकार पर, विकल्प बी, समाज के हित में निजी संपत्ति का नियमन, विकल्प सी, निजी संपत्ति के अधिकार की समाप्ति और विकल्प डी, संपत्ति का समान बंटवारा।
सही जवाब है विकल्प संख्या बी, यानी समाज के हित में निजी संपत्ति का नियमन। आपको बता दें, कल्याणकारी राज्य यह प्रयास अवश्य करता है कि नागरिकों को अभाव के कारण या असहाय अवस्था में जीवन या स्वास्थ्य से हाथ न धोने पड़े, लेकिन वह आर्थिक विषमताओं को जड़ से मिटा देने की कोशिश नहीं करता। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से राज्य के उद्भव के लिए कौन सी उदारवादी सिद्धांत है? आपके विकल्प हैं ए, शक्ति का सिद्धांत, विकल्प बी, विकासवादी सिद्धांत, विकल्प सी, सामाजिक समझौते का सिद्धांत और विकल्प डी, मार्क्सवादी सिद्धांत। सही जवाब है विकल्प संख्या बी, विकासवादी सिद्धांत। आपको बता दें, राज्य की उत्पत्ति के विकासवादी ऐतिहासिक सिद्धांत के अंतर्गत आर एम मैकाइवर के विचार उदारवादी दृष्टिकोण का सर्वोत्तम प्रतिनिधित्व करते हैं। अगला सवाल है, राज्य के उद्भव के संबंध में हॉब्स, लॉक और रूसो में क्या समानता है? आपके विकल्प हैं ए, राज्य व्यक्तियों द्वारा समझौते की देन है, विकल्प बी, मानव स्वभाव और प्राकृतिक अवस्था, विकल्प सी, समझौते की प्रकृति एवं शर्तें, विकल्प डी, लोगों का शासकों के प्रति उत्तरदायित्व। सही जवाब है विकल्प संख्या ए, यानी राज्य व्यक्तियों द्वारा समझौते की देन है। आपको मालूम है, सामाजिक समझौते के सिद्धांत के प्रबल समर्थक हॉब्स, लॉक और रूसो हैं। इन तीनों विचारकों के अनुसार राज्य मनुष्यों द्वारा निर्मित है। इनके अनुसार राज्य की स्थापना से पूर्व लोग प्राकृतिक अवस्था में निवास करते थे, परंतु इन विचारकों में इस बात पर मतभेद है कि प्राकृतिक अवस्था असामाजिक और अराजनीतिक दोनों थी या केवल असामाजिक थी। ये था हमारा आज का पाँच महत्वपूर्ण सवाल जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी और आपकी मुलाकात कल फिर होगी। तब तक के लिए जय हिंद।